नमस्कार, स्वागत है आपका सिने आजकल news में। मैं हूं आपके साथ पूजा चौरसिया। शुरुआत करते हैं बड़ी खबरों से। प्रधानमंत्री narendra modi ने उत्तराखंड में नई केदारपुरी बसाने के लिए पांच प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास किया। इस दौरान प्रधानमंत्री ने हिमालय में बिताए अपने पुराने दिनों को भी याद किया। पीएम ने कहा, मैं हिमालय की गोद में भटका हुआ इंसान हूं। इस इलाके की चेतना को अलग से महसूस किया है। साथ ही उन्होंने कहा कि सवा सौ करोड़ जनता की सेवा ही बाबा केदार की सेवा है। उन्होंने केदारनाथ में भोले बाबा की पूजा भी की। दिवाली के अगले दिन पुडुचेरी की राज्यपाल किरण बेदी ने एक ट्वीट किया जिसमें एक बुजुर्ग महिला गरबा कर थिरक रही है। बेदी का कहना है कि ये प्रधानमंत्री narendra modi की माता हीराबेन है, जो दिवाली का जश्न मना रही हैं। किरण बेदी ने ट्वीट कर लिखा है कि सत्तानवे साल की उम्र में भी दिवाली पर narendra modi की माता हीराबेन की ऊर्जा देखने लायक है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश को दरकिनार करते हुए दिल्ली एन सी आर में लोगों ने जमकर पटाखे फोड़े। वहीं दिवाली की रात हुई जमकर आतिशबाजी के चलते दिल्ली एन सी आर में चौबीस गुना तक प्रदूषण बढ़ गया है। हालांकि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का कहना है कि पिछले साल की तुलना में इस साल दिल्ली की हवा में प्रदूषण का स्तर कम रहा। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम ने चुनाव आयोग पर गुजरात विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान न करने पर तंज कसा। उन्होंने कहा, चुनाव आयोग ने प्रधानमंत्री मोदी को इस महीने की अपनी अंतिम चुनावी रैली में तारीखों की घोषणा करने के लिए अधिकृत किया है। वरिष्ठ अधिवक्ता रंजीत कुमार ने निजी कारणों से सॉलिसिटर जनरल पद से इस्तीफा दे दिया है। बता दें कि रंजीत कुमार को मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद जून दो हज़ार चौदह में सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया था, जो कि देश का दूसरा सबसे वरिष्ठ विधि अधिकारी का पद है। विधि एवं न्याय मंत्री रविशंकर प्रसाद के कार्यकाल को रंजीत कुमार का त्यागपत्र आज मिला। उत्तर प्रदेश के आगरा एक्सप्रेसवे पर वायुसेना के विमान चौबीस अक्टूबर को उतरने और उड़ान भरने का अभ्यास भी करेंगे। इस बार वायुसेना के कुल बीस विमान एक्सप्रेसवे पर उतरेंगे और उड़ान भरेंगे। इस अभ्यास के मद्देनजर आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे के कुछ हिस्सों पर चौबीस अक्टूबर तक यातायात बंद रहेगा। बिहार के नालंदा में एक व्यक्ति को बिना गेट नॉक किए घर में घुसने की सजा दी गई। मुखिया ने उसे गांव के लोगों के सामने अपना थूक चाटने को मजबूर किया। इसके साथ ही महिलाओं ने उसे चप्पल से पीटा। पीड़ित व्यक्ति ने कहा, सबके सामने महिलाओं ने चप्पल से पीटकर मेरी इज्जत ले ली। अब मैं कैसे अपनी बेटी की शादी करूंगा? दोषियों पर कार्रवाई नहीं हुई तो मैं अपनी जान दे दूंगा। हिमाचल प्रदेश के चंबा में पुल ढहने से छह लोग घायल हो गए। घायलों को पंडित जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है, जहां उनकी हालत खतरे से बाहर है। बता दें कि हिमाचल प्रदेश के चंबा को पंजाब के पठानकोट से जोड़ने वाले कंक्रीट का बना हुआ पुल अचानक से धराशायी हो गया।
भारत की बहुचर्चित फिल्मी पत्रिका जो देती है
सिने आजकल नवोदित कलाकारों, गायकों,
गीतकारों व निर्देशकों को
उनकी अपनी मंजिल तक पहुंचने का सही रास्ता
आपसे आप तक सिने आजकल,
नया मगर सबके जुबान पर एक ही नाम, विज्ञापन, film promotion,
सिने आजकल। interview, press conference के लिए संपर्क करें C hack media.
Mobile number nine three five zero eight one six three double zero, Cine Aajkal India at the rate of Gmail dot com.
Email I D है।
Taj Mahal पर चल रहे विवाद के बीच हरियाणा के विज्ञान और तकनीकी मंत्री अनिल विज ने ट्वीट कर लिखा, ताजमहल एक खूबसूरत कब्रिस्तान है। उनका कहना है कि ताजमहल चाहे कितना भी सुंदर क्यों ना हो, लेकिन लोग ताजमहल के मॉडल को घर में रखना अपशगुन मानते हैं, क्योंकि ये एक कब्र है। समस्तीपुर जिले के ताजपुर में पुलिस और पब्लिक की भिड़ंत के बाद बवाल मचा हुआ है। दोनों ओर से की गई फायरिंग में एक व्यक्ति की मौत हो गई और पुलिस सहित कई लोग घायल हो गए हैं। इस स्थिति की जानकारी मिलते ही घटना में डी जी पी ने तुरंत हाई लेवल मीटिंग बुलाई। बता दें कि आक्रोशित लोगों का मानना है कि दवा कारोबारी की हत्या के बाद पुलिस सुस्त हुई है। पुलिस की ओर से कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है। राजस्थान के किसानों ने इस बार अलग तरीके से दिवाली मनाई। जयपुर के निंदड़ गांव के किसान पिछले अट्ठारह दिनों से जमीन सत्याग्रह कर रहे हैं। दिवाली के दिन भी इन्होंने अपने घर जाकर दिवाली मनाने के बजाय प्रदर्शन स्थल पर ही जमीन के गड्ढों में ही दिवाली मनाई। इस दौरान किसानों ने जमीन समाधि के साथ ही दिए जलाए। टीम इंडिया के धमाकेदार ओपनर है वीरेंद्र सहवाग उनतालीस साल के हो गए हैं। सहवाग के नाम टेस्ट क्रिकेट में दो तिहरे शतक के अलावा वनडे में एक दोहरा शतक भी दर्ज है। उनके जन्मदिन पर देश के नामी बॉक्सर विजेंद्र सिंह ने हरियाणवी अंदाज में बधाई दी। विजेंद्र ने ट्वीट किया, तने खेलना छोड़ दिया, हमने देखना छोड़ दिया। न वो भी जमाना था जब भाई की बैटिंग ट्रैक्टर की बैटरी धर के देखा करते थे। Happy birthday Virendra Sehwag. Bhojpuri संगीत जगत में अपनी गायकी का जादू चला रहे गायक प्रमोद प्रेमी यादव अब सिनेमा के पहले पर्दे पर अपनी गायकी और अभिनय को दिखाने वाले हैं। अभी हाल ही में एक और Bhojpuri film Moonlight film production प्रस्तुत in associate with AIIMS films के बैनर तले निर्मित की जा रही भोजपुरी फिल्म पागल दीवाना का मुहूर्त किया गया। फिल्म के निर्माता निर्देशक सूरज कुमार हैं। किसान सत्याग्रह आंदोलन मंडोला के किसानों ने प्रशासन द्वारा किसानों और किसान नेता मनवीर तेवतिया के प्रति उदासीन रवैये के चलते उनतीस अक्टूबर को कैंडल मार्च निकालकर विरोध जताया। कैंडल मार्च धरना स्थल से चलकर दिल्ली सहारनपुर से मंडोला बस स्टैंड से होते हुए वापस धरना स्थल पर गांधी जी की फोटो के सामने खत्म हुई। किसान नेता नीरज त्यागी ने सीहैक मीडिया संवाददाता को बताया कि किसान आवास विकास परिषद की मंडोला विहार योजना के लिए अधिग्रहित की गई उपजाऊ और बहुफसली जमीन के उचित मुआवजे की मांग को लेकर दो दिसंबर दो हज़ार सोलह से धरना प्रदर्शन करते आ रहे हैं। मनवीर तेवतिया सहित अट्ठारह किसान तेरह दिन आमरण अनशन भी कर चुके हैं। जिला प्रशासन ने किसान नेता मनवीर तेवतिया पर पिछले पाँच महीनों से बार बार गाजियाबाद जिले से जाने पर पाबंदी लगाने से किसानों के सम्मान को ठेस पहुंचाई है और साथ ही अभिव्यक्ति की आज़ादी का हनन भी किया जा रहा है, जिससे किसानों में आक्रोश बढ़ता ही जा रहा है, जिससे आंदोलन उग्र होने की संभावना बनी हुई है। उत्तर प्रदेश सरकार को जल्द ही किसानों से बात करके समाधान निकालना चाहिए।
संजय लीला भंसाली की नई फिल्म पद्मावती में राजा रावत रतन सिंह का किरदार निभा रहे अभिनेता शाहिद कपूर ने कहा, ये फिल्म भारत का गुणगान करती है, तब विरोध किस बात का। शाहिद ने कहा, मैं सिर्फ इतना ही कह सकता हूं कि ये एक ऐसी फिल्म है जिस पर हर किसी को गर्व होगा। मेरे साथ खबरों में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए सिने आजकल news. नमस्कार।
लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है मीडिया। पूरे देश की खबर, देश ही नहीं विदेशों की खबर, हर खबर पर होगी पैनी नजर। खबरें ही नहीं, साथ में होगा भरपूर मनोरंजन। जी हां, तो देखते रहिए C M india TV, खबरों की हकीकत मनोरंजन के साथ।
C hack media.
Mobile number nine three five zero eight one six three double zero.
Email I D है।
Cine Aajkal India at the rate of Gmail dot com.